अच्छो हमारा चैप्टर वी तर चल रहा था संक्रामा ग्रोगों का नियंत्रा आज हम लोग वाई द्वारा समाहे फैलने वाले रोगों की बारे में पढ़ेंगे जब सांस देता है तो सांस के द्वारा उसके बाड़ी में क्या होता है जिवारों पहुच जाते हैं यदि ये जिवारों रोग वाग के टारों को लेकर चलते हैं तो ये उसका प्रभाव हमारी बाड़ी में छोड़ देते हैं वायू द्वारा फैले वारे रोग किसी एक व्यक्ति कोई नहीं बल्कि पूरे मुहरले और पूरे शहर को प्रभावित करते हैं वायू में विविन प्रकार की असुदिया मिली होती है जब वायू में असुदिय उत्पन होती है तो इसकी कती कम हो जाती है और कती कम होने से जिवाणों और रिशाणों उसमें उत्पन हो जाते है असुत वायू के सेवन से विविर प्रकार की परिशानियां होती है व्यक्ति कुमेचैनी का अनुभा होता है दम गुपने लगता है सेर में दार्द हो जाता है शरीर की रोग की छंता कम हो जाती है इससे मनों से रोगी हो जाता है रोकी मनों से जब स्वास लेता है या छोरता है तो किसी से और किसी से जब बात करता है खासता है चीकता है तो उसके जो धूक की गुदे होती हैं उसमें किटानों होते हैं जो हमको डिखाएंगी देते ह। और ये वायू में में जाते हैं जब दूसरा व्यक्ति उस व्यक्ति के संपर्क में आता है या उस वातवर में स्वास देता है तो उसके अंदर वो टिटानू पोहच जाते हैं और व्यक्ति रोग ग्रस्त हो जाते हैं वाय द्वारा फैलने वाले कई रोग हैं जैसे चेचक, खस्रा, तपैदिक, इंफ्लियोंजा, कणफेट, कालिखासी, सर्थी जुखाम आदी नेक्स्ट लेक्चर में मैं आपको चेचक के बारे में बता हूँ Thank you बच्चों